आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन के Keyboard Ki Language को कैसे चेंज कर सकते हैं, यानी कि कीबोर्ड में लैंग्वेज को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन आएगा एडिशनल सेटिंग्स या फिर मोर सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट या फिर एक ऑप्शन आएगा कीबोर्ड एंड इनपुट, इस पर क्लिक करिए। अब उसके बाद एक ऑप्शन आएगा नीचे मैनेज कीबोर्ड का, तो मैनेज कीबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करिए। और क्लिक करने के बाद अब जीबोर्ड अगर आपका बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेट नहीं है तो आप इसे बाय डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड बना लीजिए। तो इस टाइप से यहाँ पर आपको इसे ऑन करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इसे ऑन करिए और जो पहले से सेट है उसे आप ऑफ करिए। और उसके बाद जीबोर्ड का जो ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक करिए इस टाइप से, और क्लिक करेंगे तो ऊपर एक ऑप्शन आएगा लैंग्वेजेस, तो लैंग्वेजेस पे क्लिक करिए। तो लैंग्वेज को चेंज करने के लिए सबसे पहले लैंग्वेज को ऐड करना होगा, तो ऐड कीबोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पर उस लैंग्वेज पे क्लिक करिए जो कि आप अपने कीबोर्ड में अब लगाना चाहते हैं। तो हम सर्च कर लेंगे ऊपर हिंदी, उसके बाद इस पे क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक करेंगे और ये लैंग्वेज ऐड हो जाएगी। तो जो लैंग्वेज आपको ऐड करनी है उस लैंग्वेज पे क्लिक करके डन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने हिंदी को ऐड किया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं व्हाट्सएप को ओपन करेंगे और जब आपका कीबोर्ड ओपन होगा यहाँ पर, तब स्पेस बार पे क्लिक करके रखिए। जो लैंग्वेज आपने ऐड की होगी वो सारी लैंग्वेज आ जाएंगी। जो लैंग्वेज आपको यूज़ करनी है उस लैंग्वेज पे क्लिक करिए और उसके बाद अब जैसे कि हम जो इंग्लिश में टाइप करेंगे वो यहाँ पर हिंदी में टाइप होने लग जाएगा। या फिर अगर आप कोई और सी लैंग्वेज को ऐड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप उसे भी टाइप कर सकते हैं। तो जब आप लैंग्वेज को ऐड कर रहे होंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कि ए बी सी टू मराठी, यानी कि ए बी सी टू उस लैंग्वेज में टाइप करेंगे या फिर डायरेक्टली उसमें आप टाइप कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने ये सेलेक्ट किया तो हम यहाँ पर उसे लैंग्वेज को टाइप कर सकते हैं। तो इस तरह से कीबोर्ड में लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।